हुआ है तो हम दोनों तरफ लगाते हैं। तो दोनों तरफ लगाने से फायदा यह होता है कि जहां पर अगर जो लाइन से लाइन की दूरी 50 सेंटीमीटर रखते हैं और उस 50 सेंटीमीटर में डायरेक्ट सकर से लगाने पे एक ही रो आती है, लेकिन इसी में जब 50 सेंटीमीटर की दूरी पे जो मेड़ बना होता है उस मेड़ के जब दोनों तरफ लगाते हैं तो उनमें पौध की संख्या बढ़ जाती है और नंबर ऑफ रो बढ़ जाते हैं, जिसमें बायोमास ज्यादा प्रोडक्शन होता है और उस प्रोडक्शन से आपकी पैदावार ज्यादा होती है। तो ये बातें हमको समझने की आवश्यकता है। तो हमें सबसे पहले क्या सोचना है, जड़ त्याग देना है और पौध पे आ जाना है और पौध से ही उसकी खेती करनी है। अब आती है बातें कि जब पौध आ गई तो पौध अब लगाने के लिए अगर जो देखेंगे तो हम उससे और आगे चल के बात करने की कोशिश करते हैं कि हम हमेशा एक कटाई लेते हैं और ज्यादातर जब जड़ से लगाया हुआ पौधा यानी कि सकर से लगाया हुआ पौधा वो ये मेंथा है वो एक ही कटाई देता है। लेकिन जब हम पौध से लगाएं और समय पे लगाएं तो हमको दो निश्चित कटाई मिल जाएगी और वो जो दो कटाई होगी वो आपकी पैदावार दूनी से तीन गुनी की तरफ आपको आकर्षित करेगी। तो हमें सोचना चाहिए कि हम पौध से लगाएं और कम से कम उसकी दो कटाई लें। तो दो कटाई लेने के लिए हमको पौध की जो रोपाई करनी होती है वो आपको फरवरी में करनी आवश्यक है। अगर जो फरवरी में हम पौध की रोपाई करेंगे तो आप दो कटाई ले पाएंगे। अगर जो यही रोपाई आप मार्च और अप्रैल में करते हैं तो दो कटाई कदापि नहीं ले पाएंगे। तो इस बात को हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हमें दो कटाई के प्रति आपको कोशिश रहनी चाहिए और वो कोशिश जो है आपको निश्चित पैदावार बढ़ाने में सहयोगी सिद्ध होती है। भाइयों, इसी बीच में अब मैं ये कहना चाहता हूं कि जब हम पौध से लगाते हैं तो पौध में हमें फरवरी में पाने के लिए उस प्राप्त जड़ से पौध बनाने के लिए हम कम से कम एक महीना पहले नर्सरी तैयार करेंगे। और यही जो समस्या होती है, ये समस्या किसान भाई इस पे नहीं कर पाते हैं या कोशिश नहीं कर पाते हैं या जड़ उपलब्ध नहीं हो पाती है, क्योंकि ठंड के वजह से जब नर्सरी लगाते हैं तो नर्सरी में पौध के लिए पौध की बढ़वार नहीं हो पाती है, तो उसके लिए हमें किसी न किसी चीज का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि उसको जब ठंड से जब टेम्परेचर कम होता है तो पौध की बढ़वार कम धी, स्लो हो जाती है, धीमी हो जाती है। तो उसके लिए हमको पॉलीथीन सीट का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि उसके लिए आर्टिफिशियल हीट हमको उसको देने की आवश्यकता है और वो आर्टिफिशियल हीट से उसमें क्या होता है कि पौध की बढ़वार वैसे ही होती है जैसे कि हम फरवरी और मार्च में लगाते हैं। तो साथियों, उसमें हमें करना क्या है कि नर्सरी के लिए अब नर्सरी तैयार करने की विधि को समझना है और उसी तरह नर्सरी की हमें प्रिपरेशन करनी होती है जैसे कि आप धान के लिए नर्सरी लगाते हैं। साथियों, हम लोग कोशिश तो करते हैं कि पैदावार बढ़ा लें, लेकिन केवल हम कोशिश करते हैं, उसको धरातल पे उतार नहीं पाते हैं। तो धरातल पे उतारने के लिए हमें उस कोशिश को धरातल तक लाने की आवश्यकता है, यानी कि खेत तक लाने की आवश्यकता है। तो यही चीज बार-बार आप लोगों को हम लोग जब भी मिलते हैं, जब भी डिस्कशन होता है, जब भी कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है, इसका आप लोगों को बताने समझाने का प्रयास करते हैं कि आपको जड़ से पौध बनाना है और पौध बनाने की तकनीकी है। और जब दो कटिंग पे जाते हैं तो फरवरी में आपको प्लांटिंग आवश्यक है और फरवरी में प्लांटिंग करने के लिए आपको पौध चाहिए और वो पौध के लिए आपको कम से कम एक महीना पहले नर्सरी में आप जड़ को आप लगा दिए हो तो कैसे लगाते हैं, अब उस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। साथियों, उसमें हम लोग करते क्या हैं कि आपको सबसे पहले उन्नतशील प्रजाति आई, प्रजाति की जड़ आई, उस जड़ को आप अपने पास ले आए। लाने के बाद आप डायरेक्ट न लगा के उसकी हम नर्सरी तैयार करेंगे। तो नर्सरी कैसे तैयार करेंगे? ठीक उसकी आधी किलो मात्रा जड़ की आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हम ऐसा कोशिश करेंगे एक से डेढ़ सेंटीमीटर का टुकड़ा रहे, क्योंकि उस टुकड़े में जैसा देखेंगे जब जड़ होती है तो उसमें आई बड होते हैं, आंख होती है, वही जर्मिनेट करता है और आगे चल के पौधा बन जाता है। तो वो कम से कम एक टुकड़े में एक गांठ रहे, इस तरह का हम उसमें कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद आधा किलो जड़ एक स्क्वायर मीटर क्षेत्रफल के लिए पर्याप्त है। अब क्षेत्रफल कैसे तैयार करना है, हमको मान लीजिए कि एक एकड़ की पौध सामग्री तैयार करनी है, तो उस पौध सामग्री को तैयार करने के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा 40 किलो सकर्स की आवश्यकता पड़ेगी, जो पौध से पौध हम बनाने के लिए आवश्यक होगी। अब उस 40 किलो जो सकर्स है, उस सकर्स को छोटे-छोटे पीसेस में हमने काट लिया और काट करके हम खेत तैयार करते हैं, मिट्टी को महीन करते हैं, उसी तरह जैसे धान के लिए नर्सरी गिराते हैं उस तरह का, और उसमें पानी लगा के पलेवा कर देते हैं। और जब बिल्कुल पलेवा हो जाता है, पानी जब शांत होता है, तो उस शांत पानी में अब जब 40 किलो जड़ लगानी है तो 40 किलो जड़ लगाने के लिए 80 स्क्वायर मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी। उस क्षेत्रफल को तैयार करेंगे और तैयार करके इस कटे हुए जड़ को अच्छी तरह बराबर हम बिखेर देंगे। और जब उसमें बिखेरेंगे तो जड़ हम तब बिखेरेंगे जब पानी बिल्कुल शांत हो जाए और वो जमीन थोड़ा सा दिखने लगे। ऐसा ना हो कि पानी ज्यादा लगा दिए हो और जब जड़ बिखेर रहे हो, तो वो कटे हुए भाग जो है ऊपर फ्लोट करने लगेंगे और जब पानी शांत होगा तो अगर जो हवाएँ चल रही हैं तो उसके साथ वो मतलब जो कि एक तरफ किनारे में जा, जा चले जाएँगे, जिधर अगर जो तो वो एक तरह से देखेंगे तो उनका प्रॉपर जो है डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पाएगा। एक जगह जड़ जा, एक जगह कटे हुए जो चॉप ज्यादा हो जाएँगे, चॉपिंग जो है, और दूसरी तरफ खाली रह जाएगा, तो उसमें पौध जो है आपके कम निकलेंगे। तो इसलिए हम ऐसा करते हैं कि जब पानी शांत हो जाए, जमीन हल्की दिखने लगे, तब उस कटे हुए जड़ को अच्छे से बराबर हम बिखेर देते हैं। अगर जो उसके बावजूद जड़ ऊपर रह जाती है तो उसके जमाव में देरी होती है या तो वो सूख जाता है। उसके लिए हमको एक छोटी सी प्रक्रिया करनी पड़ती है, या तो बाहर की हम महीन मिट्टी फिर से उसी जड़ के ऊपर डाल दें ताकि वो जड़ ढक जाए, और नहीं तो जैसे गाँव में होता है अरहर का, जैसे झाड़ू के लिए बना लेते हैं, उसको जो कटे हुए भाग जो पौध का है उसको हम लोग करवी बोलते हैं, उसको उससे हम थोड़े से झाड़ू जैसे लगा देते हैं ताकि वो जड़ जो है ऊपर ना रह करके नीचे जमीन में आ जाए और उस पर कोई मड चढ़ जाए, कीचड़ चढ़ जाए, ताकि वो जमीन से ढक जाए। इससे होता क्या है कि उसके जमाव में, अंकुरण में आसानी होती है और जितनी आपकी कटिंग होती है उस जड़ की वो सब जमाव में सहयोग देती हैं। तो हमको ये प्रक्रिया अपनाना आवश्यक है। उसके बाद क्या करते हैं कि उससे हम पॉलीथीन की सीट को लेते हैं और उस पॉलीथीन के सीट को ऐसा बनाते हैं कि जमीन से वो एक फीट ऊँचा रहे, ना कि उस पे बिल्कुल चिपका रहे। तो जमीन से एक फुट ऊँचा रख सकते हैं और उसको अच्छे से मेड़ बंदी कर रहे हैं, बहुत कॉस्ट कम लगाना चाहते हैं तो मेड़ थोड़ी साइड की ऊंची कर लें, और जब ऊंची कर लेंगे तो चारों तरफ से आपको वो एक फीट के आसपास ऊंचाई मिल जाएगी और बीच में कोई ना कोई बम्बू का या पेड़ का वो मतलब डंडी लगा करके उसको एक सपोर्ट दे देंगे ताकि आपकी पॉलीथीन सीट जमीन से एक से डेढ़ फीट ऊंची आपको दिखती रहे। और उसको हम टोटल क्या करते हैं, सील पैक कर देते हैं मिट्टी चढ़ा के। जब सील पैक इसलिए करते हैं कि जब हम सील पैक नहीं करेंगे तब वो अंदर में अगर जो गर्मी बनेगी भी तो बाहर तो बाहर के बस खत्म करने से तो बाहर के वातावरण के टच में नहीं रहेगी। तो जब टच में नहीं रहेगी तब उसमें होगा क्या कि उसकी उसके अंदर का तापमान बढ़ता रहेगा और बाहर का तापमान अगर जो जिस तरह के है उससे उसमें ज्यादा रहेगा। उसी को हम लोग कृत्रिम गर्मी और आर्टिफिशियल हीट कहते हैं। और वो हीट जो है उस पौधे के जमाव और विकास में सहयोगी सिद्ध होती है। तो ये प्रक्रिया अपनाना आवश्यक है और ये प्रक्रिया हम तब करते हैं जब हम जनवरी में नर्सरी लगाते हैं। तो प्रिय साथियों, पौध तैयार करने के लिए जब हमें फरवरी में प्लांटिंग करनी है तो जनवरी में नर्सरी तैयार करना है, और जनवरी में नर्सरी तैयार करेंगे तो उसके लिए पॉलीथीन सीट का सहारा लेना पड़ेगा, अन्यथा आपका वो पौधा समय पे नहीं मिल पाएगा, जिससे कि आप खेती नहीं समय पे कर पाएंगे। लेकिन जब इसी को हम मार्च में खेती करते हैं और फरवरी में नर्सरी लगाते हैं तो फरवरी में गर्मी जैसा कि अब इस समय महसूस हो रहा है तो उसमें जमाव में दिक्कत नहीं आती है, उसके लिए पॉलीथीन सीट की कोई आवश्यकता नहीं है। फरवरी और मार्च ऑनवर्ड अगर जो करते हैं तो उसमें दिक्कत नहीं आती है नर्सरी में, तो केवल हमें जनवरी महीने में पॉलीथीन सीट का सहयोग लेना पड़ता है। इससे समय से खेती कर पाएंगे, समय से खेती कर पाएंगे तो पैदावार आपकी दो कटिंग लेंगे तो दो कटिंग से पैदावार आपकी डबल से ट्रिपल भी हो सकती है। और ये बिल्कुल टेस्टेड है, हम लोगों ने इस टेक्नोलॉजी को किया है। इस टेक्नोलॉजी को विकसित करने में सीमैप की टीम ने सहयोग दिया है और इसके लीडिंग डॉक्टर सौदान सिंह रहे हैं, जो समय समय पे आपको बताते रहे हैं और उन्होंने इस तकनीकी को किसानों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। कई कई परियोजना के तहत, ट्रेनिंग के तहत और किसानों के इंडिविजुअल इंटरेक्शन के तहत उन्होंने बताया, समझाया है। और उसका डेमो ब्लॉक हमारा यहाँ पे लगा हुआ है। जब आप जड़ लेने, जब डिस्ट्रीब्यूशन होगा उसमें जाएंगे तो ईएमटी के नाम से वो लगा हुआ है, आप उसको देख भी सकते हैं। तो साथियों, हमको जड़ बनाने के लिए ये प्रक्रिया अपना, जड़, जड़ के लिए पौध बनाने के लिए प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी और ये प्रक्रिया अपनाएंगे तो आपकी लागत कम होगी और पैदावार डबल होगी। तो इन बातों को हमें ध्यान रखना है। दूसरी बात क्या है, लास्ट में। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। प्रोग्राम शुरू होने वाला है। अब डॉक्टर संजय कुमार सर मंच का संचालन करेंगे। आप सभी का आभार। अवसर मिला तो इसके आगे की जानकारी प्रस्तुत की जाएगी। धन्यवाद।
धन्यवाद राकेश जी, आपने बहुत अच्छा व्याख्यान यहाँ पे किसानों को दिया। और इसके बाद जैसे ये मुख्य कार्यक्रम समाप्त होगा उसके बाद गोष्ठी का कार्यक्रम हुआ जिसमें हमारे उद्योग के प्रतिनिधि, हमारे वैज्ञानिकगण आप सबसे चर्चा करेंगे और राकेश जी पूरे उसको शुरुआत करेंगे। हमारे साथी रहेंगे डॉक्टर राम सुरेश जी और अन्य साथीगण, क्योंकि आज का ये कार्यक्रम बड़ा ही भव्य कार्यक्रम होने जा रहा है और आज इस कार्यक्रम में हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी पधार रहे हैं, जो हमारे इस प्रांगण में पधार चुके हैं और कुछ ही क्षणों के बाद हम लोगों के पास में वो होंगे। तो मैं पीछे जितने भी हमारे किसान भाई घूम रहे हैं स्टॉल्स पे, उनसे कहूँगा कि वो आगे जो भी कुर्सियां हैं उन पे अपना स्थान ग्रहण करें, अन्यथा पीछे स्टॉल पे खड़े होके ना होके मुख्य ग्राउंड की तरफ आए और जो आज का ये भव्य कार्यक्रम होने जा रहा है इसमें अपनी भागीदारी दें। आज का जो कार्यक्रम होगा उसमें माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा यहाँ पे सर्वप्रथम उनका स्वागत किया जाएगा। हमारे चारों निदेशक और महानिदेशक सीएसआईआर वहाँ पे मौजूद है। उसके बाद में उनके कर कमलों द्वारा चंदन के वृक्ष का वृक्षारोपण होगा। वृक्षारोपण के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी, जो कि एक सीएसआईआर की पवेलियन है, वो आप लोगों के लिए 12 बजे के बाद खुली रहेगी, जिसमें सीएसआईआर तथा उत्तर प्रदेश सरकार और अन्य संस्थाओं की वैज्ञानिक प्रौद्योगिकी, जो कि ग्रामीण भारत के लिए प्रचलित है, ग्रामीण भारत के लिए, किसानों के लिए जिनको विकसित किया गया है, उनका प्रदर्शन किया गया है। वहाँ उसमें हमारे सीएसआईआर की लखनऊ की चारों लेबोरेटरी, जिसमें CDRI, NBRI, IITR, CMAP, CCMB Hyderabad, जिन्होंने राइस की एक बड़ी उन्नतशील प्रजाति विकसित की है, उसका प्रदर्शन वहाँ पे किया गया है। और इसके साथ साथ हमारे कुछ लाभार्थी किसान जो सुदूर कडलूर और रामेश्वरम में खस की खेती कर रहे हैं, उनके प्रोडक्ट है। कच्छ में जो सैलिनिटी की ज़मीनें हैं और हमारे जो लाभार्थी कुछ गिने चुने किसान हैं, उनके साथ उनका इंटरेक्शन होगा। हमारा जो नई टेक्नोलॉजी प्रिसीजन एग्रीकल्चर पे हमारे वैज्ञानिक काम कर रहे हैं, ड्रोन टेक्नोलॉजी को उसमें डिस्प्ले किया गया है। इसी के साथ किसानों को निरंतर हम लोग आसवन पे जानकारी देते रहते हैं और उस जानकारी में हम लोगों ने किसानों के लिए तरह तरह के आसवन इकाइयाँ विकसित की है। उन आसवन इकाइयों में मोबाइल आसवन इकाई है जो ट्रैक्टर ट्रॉली बेस्ड है, छोटे किसानों को ध्यान में रख के उसको विकसित किया गया है। उस आसवन इकाई का उद्देश्य यह है कि जो दूर दराज के किसान हैं, जैसे छोटे छोटे किसान हैं आदिवासी क्षेत्रों में, दुधवा का जैसे क्षेत्र है, वहाँ के किसान भी आए हुए हैं और बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ किसान अपनी आसवन इकाई लगाने में सक्षम नहीं है, छोटी छोटी जोत उनके पास है, तो उनके खेतों पर जाके ट्रैक्टर के पीछे, ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ वहाँ पे उनके सघन पौधों का आसवन कर सके, इसलिए उसको विकसित किया गया है। क्योंकि आसवन इकाई आज के समय में सोलर ऊर्जा और वैकल्पिक ऊर्जा पे हर जगह काम हो रहा है, माननीय प्रधानमंत्री जी का और हमारी सरकार का फोकस है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने एक सोलर आसवन इकाई विकसित की है जो कि ट्रैक्टर ट्रॉली माउंटेड है। उसको भी आप लोग देखिएगा, जानकारी लीजिएगा। भविष्य में इसी प्रकार की आसवन इकाइयाँ आपको सघन घासों का तेल का उत्पादन करने के लिए लाभदायक होगी। उसके बाद माननीय वहाँ का दौरा करने के बाद, अवलोकन करने के बाद हमारे कुछ दुधवा के लाभार्थी कृषक वहाँ पे आए हुए हैं, महिलाएं हैं, उनके सामने से होते हुए हमारे जो कुछ उद्योग के प्रतिनिधि और हमारे जो किसान प्रतिनिधि जो कि अलग अलग क्लस्टर्स में सीमैप के साथ कंधे से कंधा मिला के काम करते हैं, उनके साथ माननीय का इंटरेक्शन होगा। उसके बाद सीमैप ने महिला सशक्तिकरण में काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य किया है और लगभग जो भारतवर्ष में हम कह सकते हैं कि फूलों से अगरबत्ती बनाने का जो कार्य है उसका इजहार सीमैप ने 2007-8 में किया। वो पूरे देश में इस तरह के बहुत सारे एंटरप्रेन्योर, बहुत सारे हमारे लाभार्थी महिला लाभार्थी किसान उस अगरबत्ती को बना के स्वरोजगार संपन्न कर रहे हैं, रोजगार दे रहे हैं महिलाओं में जो घरों पे रहती है, और उसके साथ उनका इंटरेक्शन होगा, हमारे दूसरे एंटरप्रेन्योर के साथ होगा जो महिला एंटरप्रेन्योर्स हैं। महिला ट्रेनिंग का वो अवलोकन करेंगे। उसके बाद आप लोगों के सामने मंच पर उपस्थित रहेंगे। इस कार्यक्रम मुख्य जो समारोह है किसान मेले का, उसमें शिरकत करेंगे। उसमें माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ होंगे आज के विशिष्ट अतिथि कृषि मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार, जो कि हमारे आज के विशिष्ट अतिथि है। उत्तर प्रदेश सरकार में कृषि का दायित्व है, उसके ऊपर पूरे प्रदेश भर के किसानों के लिए निरंतर काम करते रहते हैं श्री सूर्य प्रताप शाही जी, वो हमारे साथ रहेंगे। उसके साथ साथ हमारी महानिदेशिका doctor N Kalai Selvi, DG CSIR, सचिव डीएसआईआर भारत सरकार भी यहाँ पे रहेंगी, आप लोगों को संबोधित करेंगी। इसके साथ हमारे निदेशक डॉक्टर प्रबोध कुमार त्रिवेदी जी, जिनके नेतृत्व में किसान मेले का आयोजन किया जा रहा है, वो आपके साथ रहेंगे। और उसके साथ साथ हमारी चारों लेबोरेटरीज के डायरेक्टर्स जो यहाँ पे उनके साथ आएंगे, डॉक्टर अजीत कुमार शासनी निदेशक एनबीआरआई, डॉक्टर भास्कर नारायण निदेशक आईआईटीआर, डॉक्टर राधा रंगराजन निदेशक सीडीआरआई, और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के एडवाइज़र जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव एडवाइज़र है माननीय अवनीश अवस्थी जी, जो सुबह से हम लोगों को गाइड कर रहे हैं, डॉक्टर जी एन सिंह जी जो साइंटिफिक एडवाइज़र है, वो भी साथ में रहेंगे। तो इन सब का सीमे प्रांगण में स्वागत होगा और उसके बाद में ये कार्यक्रम आरंभ किया जाएगा। मैं किसान भाइयों को अवगत कराना चाहूँगा कि आज इस किसान मेले में लगभग पाँच हज़ार के लगभग किसानों के पधारने की, भाग लेने की संभावना है। लगभग एक हज़ार से अधिक कृषक और विज्ञान के छात्र कल इस किसान मेले में पधारे थे, उन्होंने जानकारी ली थी। और इसके साथ साथ उद्योग के प्रतिनिधि जो भी एसेंशियल ऑयल से जुड़े हुए उद्योग है, चाहे उसमें अल्ट्रा इंटरनेशनल है, चाहे उसमें दूसरे उद्योग के प्रतिनिधि हैं, एमसीएक्स है, अजमल ग्रुप है, हमारा आसरी मेंथोल है, या जो भी जो हम लोगों के साथ, मैं किसी का अगर नाम भूल रहा हूँ तो जो भी हमारे उद्योग के प्रतिनिधि जुड़े हुए हैं, उन सब प्रतिनिधियों के साथ हम लोगों आपकी चर्चा कराएंगे। उनके प्रतिनिधि किसान भाइयों को बताएंगे इस गोष्ठी के बाद कि किस तरह का मार्केट है, किस तरह की चीज़ों का सुगंध तेलों में या मेडिसिनल प्लांट्स उद्योग में आप ध्यान रखने के लिए क्या-क्या जानकारी रखनी चाहिए, क्या बाजार है, क्या फ्यूचर में बाजार होगा और किस तरह से उद्योग और किसानों के बीच एक समन्वय स्थापित हो सके, उसको कायम रखने के लिए कड़ी का काम सीमैप ये करता रहा है कि किस प्रकार से उद्योग और किसानों को यहाँ पे एक साथ जोड़ा जाए, ताकि जो भी इस तरह का गैप है, जो भी इस तरह की बाजार,
ये साउंड आ रहा है, कहीं काम कर बंद कराना पड़ेगा।
ठीक है,
कुछ देर के लिए बंद करा दीजिए, प्रोग्राम तक बंद करा दीजिए।
कोई मूवमेंट ना हुआ ना, ठीक है, उसमें सीमैप लगातार कार्य कर रहा है। तो सीमैप किसान हमारे जो सबसे प्रिय है, हमारे उद्योग जगत जो प्रिय है हमारे, और इसके साथ साथ बाकी हमारे जो भी समाज के भागीदारी लोग हैं, जो भी हम औषधीय सघन पौधों में इंटरेस्ट रखते हैं, उन सब का आज यहाँ पे आपस में इंटरेक्शन होगा। और ये कार्यक्रम कल से आज दो दिन जारी रहेगा। और इस मुख्य कार्यक्रम के बाद, गोष्ठी के बाद लगभग दो बजे से हम लोग पौध सामग्री का वितरण कार्यक्रम रखेंगे। जो भी किसान भाई जो खासकर मेंथा की उन्नतशील प्रजातियां हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रजाति अभी किसानों के बीच जो अपना स्थान बना रही है, उसमें सिम उन्नति प्रजाति है। सिम उन्नति प्रजाति की पौध वितरित की जाएगी। और मेरा किसान भाइयों से अनुरोध है कि सफिशिएंट मात्रा में पौध सामग्री उपलब्ध है, पूर्ण मात्रा में पौध सामग्री उपलब्ध है, क्योंकि न्यूक्लियस मटेरियल है, तो आप सब किसान भाई थोड़ी-थोड़ी मात्रा में उस न्यूक्लियस मटेरियल को फाउंडेशन सीड जो आपको दिया जाएगा, जो कि आप कह सकते हैं कि आप उस पौध सामग्री से अगले साल के लिए, अगले दो तीन वर्षों के लिए अपनी खुद की उच्च, उच्च गुणवत्ता युक्त पौध सामग्री पैदा कर सकते हैं और आप उससे अच्छी पैदावार ले सकते हैं। उसका वितरण होगा, उसका वितरण जारी रहेगा जब तक ये मेंथा का सीजन है। इसके साथ साथ हम लोगों ने और भी बहुत सारे इंडस्ट्री और एंटरप्रेन्योर्स के स्टॉल जो खास करके सीमैप के साथ मिलके कार्य करते हैं, उनको यहाँ पे दर्शाया, दर्शाया गया है। पीछे जो मेन मेला ग्राउंड है, उस ग्राउंड के अंदर उस स्टॉल का आप भ्रमण कर सकते हैं। बहुत सारे अच्छे अच्छे उत्पाद जो कि हमारे एंटरप्रेन्योर्स ने बनाए हैं, उनको आप खरीद भी सकते हैं, उनसे जानकारी ले सकते हैं। तो ये सब कार्यक्रम आज जारी रहेगा। मुख्य समारोह अभी कुछ ही क्षणों में आयोजित किया जाएगा। तो मेरा सब किसान भाइयों से, हमारे जो वॉलंटियर्स हैं उनसे अनुरोध है कि आप लोग इसी तरह से शांति बनाए रखें ताकि ये किसान मेले का सफल आयोजन किया जा सके। आवाज बंद, राकेश जल्दी बंद करा यार। कौन है? बेवकूफ कर रहा है। एक मिनट बंद करिए साउंड, साउंड थोड़ा एक मिनट बंद कर दो, चालू करिए। हाँ। आ, किसान भाइयों को मैं बताना चाहूँगा कि जो भी आज कार्यक्रम होगा उसमें जो मुख्य फसलों पे यहाँ पे चर्चा की जाएगी उसमें मेंथोल मिंट पे जो चर्चा डॉक्टर राकेश कुमार जी ने की उस पर जारी रहेगी। उसके साथ साथ नींबू घास जो कि बड़ी महत्वपूर्ण फसल है, जिसका कम पानी में, कम उपजाऊ भूमि में तथा ऐसे दूर दराज के क्षेत्र जहाँ पे जंगली जानवरों का खतरा है या ऊंची नीची ज़मीनें हैं, अनडुलेटेड लैंड्स है, जहाँ पे भूमि कटाव जल की वजह से, पानी की वजह से, हवा की वजह से रहता है, उन क्षेत्रों पे बड़े अच्छे से जहाँ पे दूसरी फसलें फ़ायदा नहीं देती है वहाँ पे उनकी खेती की जा सकती है और वो आप दूसरी फसलों से ज़्यादा उसमें मुनाफा कमा सकते हैं। इसी प्रकार से अन्य फसलें जिसमें बड़ी महत्वपूर्ण फसल है जिरेनियम, जिसका हम दूसरे देशों में आयात करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। भारतवर्ष में लगभग 100 टन से अधिक जीरेनियम का तेल, जो हमारा सुगंध उद्योग का एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है, उस पर हम लोगों ने पिछले वर्ष जो प्रजाति विकसित की सिम भारत, उसकी भी पौध सामग्री दी जाएगी, उसकी भी चर्चा यहाँ पे की जाएगी। हमारे वैज्ञानिकगण आज आपको उस दौरान बताएंगे कि जीरेनियम उत्तर भारत में अगर पैदा करनी है, क्योंकि यहाँ पे पूरे हिंदुस्तान से लगभग किसान आए हुए हैं, लगभग 17-18 राज्यों से, पूरे उत्तर प्रदेश से किसान आए हुए हैं, तो उसमें क्या-क्या सावधानियां आपको उसमें बरतनी है जीरेनियम में, खास करके उत्तर भारत में या ऐसे क्षेत्र जहाँ पे उसकी पौध सामग्री बचा नहीं पाते हैं किसान, तो उसकी तकनीकी हम लोगों ने विकसित की है। जो हमारी प्रजाति है वो प्रजाति वर्षा ऋतु में आपको कम देखभाल में उसको अच्छे से आप पौध सामग्री बचा सकते हैं, पौध सामग्री जीवित रख सकते हैं, जो आगे आने वाले सीजन में आप जिसका उपयोग करके एक अच्छा मुनाफा दे सकते हैं। जीरेनियम एक बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है। तीसरी फसल है खस। खस ऐसी फसल है कि आप उसको किसी प्रकार की जमीन में लगा सकते हैं। अगर उस खस की फसल में चिकनी मिट्टी को छोड़ के, जहाँ पे कठोर और चिकनी मिट्टी है, ऐसी मिट्टियों को छोड़ के जल भराव वाली मिट्टी है या फिर आपकी बालू मिट्टी है जहाँ पे कम पानी रुकता है, या ऐसे एरियाज जहाँ पर आप दूसरी फसल से अच्छी पैदावार नहीं ले सकते, जंगली जानवरों का खतरा है। और मैं आपको बताऊं कि ऐसे क्षेत्र जहां बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है, हमारे बीच में प्रेम प्रकाश सिंह जी किसान है, कडलूर और उधर से भी कुछ किसान आए हुए हैं जो समुद्र में का पानी 2 महीने खेत में रहता है, खस की खेती करते हैं, वहाँ पे उसकी खेती की जा सकती है। किसान भाइयों से अनुरोध है, आप बैठे रहिए, आप उठ के मत जाइए। जो जो हमारे वॉलंटियर्स हैं उनसे अनुरोध है कि उनसे रिक्वेस्ट करिए कि आप अपना स्थान ग्रहण करे रहे थोड़ी देर के लिए। 20 मिनट बाद ये कार्यक्रम जब समाप्त होगा तो आप यहाँ से मूवमेंट करें। सभी किसान भाइयों से अनुरोध है कि आप अपना स्थान बनाए रखें, बीच की गैलरी को खाली रखें। और जो हमारे खासकर सीमैप के लोग हैं उनसे भी मेरा अनुरोध है कि वो भी बीच में डिस्टर्बेंस पैदा ना करें, वो अपना स्थान ग्रहण कर लें या साइड में आप अपना स्थान लें, बीच में गैलरी में अपना स्थान ना रखें।
तो इस तरह की फसलों पे हम लोग कार्य कर रहे हैं, इस तरह की फसलों पे हम लोग कार्य करते रहेंगे। उन फसलों पे आपसे चर्चा होगी। इसके साथ रोसा घास, जो कि सूखा और पीएच मान जिस मिट्टी का अधिक है या क्षारीय मिट्टी है, उसमें उसकी खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। जैसे कच्छ का क्षेत्र है जहाँ पे मिट्टी में पीएच मान ज़्यादा है, पानी में टीडीएस ज़्यादा है, नमक ज़्यादा है, मिट्टी में नमक ज़्यादा है, एवं दो समुद्र के किनारा होने के कारण हवा में भी नमक रहता है। तो ऐसे क्षेत्र में रोसा घास की खेती बड़े सफलता से हमारे किसान कर रहे हैं। हम लोगों ने एक बहुत बड़ा अरोमा मिशन के तहत वहाँ पे क्लस्टर विकसित किया है, उसकी चर्चा की जाएगी। और हमारे वहाँ के कुछ प्रगतिशील किसान इस किसान मेले में आए भी हैं, जो बहुत बड़े क्षेत्र में कस की खेती करके उसका तेल एक्सट्रैक्ट करके यहाँ तक दूसरे शहरों के अलावा विदेशों में भी उसका एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो जहाँ पे उन किसानों को बहुत कम आमदनी मिलती थी, 10 से बारह हज़ार रुपये प्रति एकड़ प्रति वर्ष, आज वो लगभग 50 से 60 रुपये उस बेकार ज़मीन, 50 से साठ हज़ार हज़ार रुपये उस बेकार ज़मीन में खेती करके पैदा कर रहे हैं। इसके साथ साथ मेंथा की दूसरी जो प्रजातियां हैं उसमें उन्नतशील जो हमारी प्रजातियां हैं उनका भी वितरण होगा, जिसमें कोसी रही है जो किसानों के बीच बड़ी लोकप्रिय लोकप्रिय प्रजाति रही है। कोसी के साथ साथ क्रांति जो कि वर्षा ऋतु में बहुत अच्छी उपज देने वाली फसल है, उस पर चर्चा होगी। और इसके साथ आ, हम लोग उद्योग के जो प्रतिनिधि है उनसे भी चर्चा करेंगे। हम लोग कीट के क्षेत्र में हमारे वैज्ञानिक लगातार काम कर रहे हैं, उसका भी कल विमोचन किया गया था कीट कैलेंडर का, उसका भी प्रदर्शन किया गया है। वो किसानों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, जो मेंथा में कीट लगते हैं उसका प्रदर्शन किया जाएगा। हमारे अतिथिगण हमारे मुख्य प्रांगण में कुछ ही क्षणों के अंदर पधारने वाले हैं और मैं आप सब किसानों से अनुरोध करता हूं कि आप आज के हमारे मुख्य अतिथि, विशिष्ट अतिथि या पधार चुके हमारे माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश यहाँ पधार चुके हैं और जोरदार तालियां बजाकर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करें हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय का। माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ हमारे माननीय कृषि मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार यहाँ पे मौजूद है, उनका भी जोरदार तालियां बजा के किसान भाई स्वागत करें। हमारी महानिदेशिका डॉक्टर एन कलाई सेल्वी जी जो आज ही दिल्ली से पधारी, उनका भी जोरदार तालियां बजा के आप सब किसान भाई स्वागत करें। हमारे बीच है हमारे निदेशक डॉक्टर प्रबोध कुमार त्रिवेदी जी, हमारे बीच आज मौजूद है एनबीआरआई के निदेशक डॉक्टर अजीत कुमार शासनी जी, डॉक्टर राधा रंगराजन जो सीडीआरआई के निदेशक है, डॉक्टर भास्कर नारायण जो आईआईटीआर के निदेशक है, डॉक्टर रितु त्रिवेदी हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव एडवाइजर माननीय मुख्यमंत्री, हमारे साइंटिफिक एडवाइजर माननीय मुख्यमंत्री और जितने भी गणमान्य व्यक्तिगण, हमारे उद्योग के प्रतिनिधि, आप सबका यहाँ पे स्वागत है। अब मैं निदेशक महोदय से अनुरोध करता हूँ कि आज के हमारे माननीय मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार का सीमैप टीम की तरफ से निदेशक महोदय तथा हमारी डीजी सीएसआईआर मैडम उनका वेलकम करें। Madam please welcome our chief guest today chief guest by our DG CSIR, our director doctor Prabodh Kumar Trivedi sir. तुलसी का पौधा और अंग वस्त्र प्रदान करके उनका स्वागत है। एक जो कि खस से बना हुआ शिवलिंग है, ये शिशिर प्रजाति है जो लीलालूल रिच है और सर्दी में ये बची रहती है। ये रामेश्वरम में हमारे क्लस्टर है, रामेश्वरम में क्लस्टर, रामेश्वरम से वहाँ के किसान जो खस की खेती करते हैं उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री जी के सम्मान में ये प्रतीक चिन्ह भगवान शिव का शिवलिंग भेंट किया। ये हमारे सीमैप के उत्पादों जो कि हर्बल उत्पाद है सीमैप के निदेशक महोदय और हमारी डीजीसीएसआर उनको सम्मानित कर रही हैं, स्वागत कर रही हैं। जो टीम सीमैप की तरफ से स्नेह और प्यार माननीय मुख्यमंत्री जी के लिए टीम सीमैप का प्रतीक चिन्ह जो सीमैप का लोगो माननीय को भेंट किया जा रहा है। अब मैं निदेशक महोदय से अनुरोध करेंगा, करूंगा कि हमारे दूसरे विशिष्ट अतिथि, विशिष्ट अतिथि दूसरे मुख्य मेहमान माननीय कृषि मंत्री उत्तर प्रदेश शासन श्री सूर्य प्रकाश शाही जी का भी स्वागत करें। सीमैप के तुलसी के पौधे से अंग वस्त्र द्वारा और जिरेनियम प्रतीक गणेश जी का प्रतीक चिन्ह जो खस से बना हुआ है। हो गया, ठीक। अब मैं इस कड़ी में हमारे निदेशक डॉक्टर प्रबोध कुमार त्रिवेदी जी से अनुरोध करूंगा कि वो आए और हमारे सभी अतिथियों का स्वागत करें। डॉक्टर प्रबोध कुमार त्रिवेदी जी।
धन्यवाद संजय जी। हमारे लोकप्रिय माननीय मुख्यमंत्री जी, उत्तर प्रदेश शासन, माननीय कृषि मंत्री एवं सीएसआईआर की महानिदेशक एवं secretary DSIR, CSIR lab directors, प्यारे किसान किसान भाइयों, इंडस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव्स और यहाँ के जो चारों लैब्स हैं उनके वैज्ञानिक एवं छात्रगण, मैं आज आप सभी का सीमैप के लखनऊ प्रांगण में किसान मेले में स्वागत करता हूँ। मैंने लखनऊ प्रांगण इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि लखनऊ के चार और सेंटर्स हैं जो कि हैदराबाद, बंगलौर, पंतनगर और पुरारा में हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी के आगमन से हम सभी को एक ऊर्जा मिली है और किसानों की आय को बढ़ाने और ग्रामीण विकास के जो कार्य हो रहे हैं उनको एक गति मिलेगी आपके जो भी सुझाव होंगे उनसे। पिछले लगभग 40 वर्षों से सीमैप ने लगभग 150 उच्च कोटि की जो वैरायटीज हैं उनको डेवलप किया है, जो कि जो यहाँ पे किसान देख रहे हैं उन्होंने अपनाया है और पूरे भारतवर्ष में करीब 8 लाख किसान सीमैप की उच्च वैरायटीज को लगा रहे हैं। और इसके कारण से जो प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट हो रहा है, अगर मेंथा की हिस्ट्री देखें तो 80 में बिल्कुल 80 अर्ली एटीज में बिल्कुल भी नहीं होता। आज हम सबसे बड़े प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर हैं। पूरे विश्व का 80 परसेंट मेंथॉल मिंट भारत में होता है और उसका 80 परसेंट अपने उत्तर प्रदेश में होता है। एक हमारा प्रोग्राम एरोमा मिशन चलता है, उसमें हम एरोमेटिक क्रॉप्स को 24 स्टेट्स में अपनी जो पांच दूसरी लैब हैं सीएसआईआर की, उनके साथ में किसानों को दे रहे हैं। उसके कारण से कई सारे जो तेल हम दूसरे देशों से मंगाते थे उनमें हम आत्मनिर्भर हुए हैं। लेमन ग्रास के हम सबसे बड़े एक्सपोर्टर बन के उभरे हैं। और इसके साथ ही हम जितने भी क्लस्टर्स, करीब 3000, माननीय मुख्यमंत्री जी हमने पूरे भारतवर्ष में 3000 किसानों के क्लस्टर्स बनाए हैं। वहां पे हमने 400 से ज्यादा डिस्टिलेशन यूनिट उनको प्रदान की है। इसके साथ साथ में ही हमारा जो एक ध्येय रहता है कि किसानों की आय कैसे बढ़े और महिला उत्थान के लिए जो हमारे कार्य हैं वो किस तरीके से करें। आज आपके यहाँ पे आगमन पे आपके जो सुझाव होंगे उनको हम इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे और हमारी पूरी कोशिश रहेगी किसानों की इनकम जो अभी तक हम तीन से चार गुना बढ़ाने में हो पाए, सक्षम हो पाए हैं, उसको और भी ज्यादा बढ़ाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सभी का अपने सीमैप प्रांगण, सीमैप लखनऊ प्रांगण में स्वागत करता हूं। धन्यवाद।
अब मैं धन्यवाद सर। अब मैं हमारी विशिष्ट अतिथि हमारी महानिदेशक डॉक्टर एन कलाई सेल्वी जी, उनसे अनुरोध करूंगा कि आए और अपना बात रखें। Madam, you are welcome to address our farmers.
Most respected and Honorable Chief Minister of this uh, state, Uttar Pradesh, Honorable Minister of Agriculture of this particular state, my CSIR family, and my extended family, uh, who are none other than the well-wishers of CSIR from across the country. Namaskar, Vanakkam, and pleasant morning to each and every one of you. I'm extremely happy to be a part of this very important day because as far as CSIR family is concerned, we from scientific fraternity, this day is a historically important day for the scientific fraternity because we from CSIR, a family consisting of 36 national laboratories, is having four dedicated research laboratories to one particular state, which is none other than this particular state of Uttar Pradesh. And Lucknow is the place which is rich with CSIR uh, laboratories. And uh, we are strictly following and we are perfectly following the footsteps of the national leadership for our every scientific mission. And I would say more than six to 10 missions are dedicated with the main objective of increasing the farmers' income. Uh, and sir, we are totally aware that among the sustainable development goals, the most important goal is to increase the farmers' income. And these laboratories through the aroma mission, aroma crops, cash crops, then floriculture mission, we are able to handhold the farmers. And sir, we are not having our research only in the laboratory. We handshake with the farmers with the technology. We handhold them up to market, starting from sapling, how to harvest, how to maintain, how to store it, and how to get oil extraction and how to market it. So the end-to-end hand-holding is done by our scientific fraternity because we believe that handshaking is not important, hand-holding is more important. This is where we are dedicating our research to the welfare of this nation in the form of promoting and developing the farming community. Sir, apart from farming, we just make it as farm to farm, PHAM, pharmacy, and we are having pharmacology related products also. And one of our laboratories here is taking care of the drug development, including phytopharmaceuticals also. In ancient days, we also used to believe, and now also it is applicable, that food itself can control the health care of human being, because food should be the medicine, whereas medicine should not be taken as food. But luckily we have both the institutes here. One institute is promoting the food, and if at all you need some kind of a health care in the form of medicine, we have other laboratory also.
So this is the beauty of this Lucknow city, which is getting decorated by the CSIR laboratory. And sir, we have taken more than enough care that apart from harvesting and making it and taking it to the market, storage is also very, very important. CSIR, through a very dedicated project called Atlas, we have come up with a kind of a technology by means of which we, the farmers can really enhance the shelf life of their grains. Because whatever is being cultivated, if at all the effective storage mechanism is there, farmers may not be able to enjoy the benefits. Therefore, sir, we wish to hear a lot from you because the entire community is excited to listen to you. But uh, on behalf of CSIR, I really extend a very, very warm welcome to you, and we are extremely grateful to you for your gracious presence, because your presence makes a lot of difference to the scientific fraternity. We all feel honored. And again, on behalf of CSIR, I'm here to assure you, sir, based on these four labs and in association with all the 37 labs, whatever is the requirement of this particular state, that we will prioritize those requirements and we will work towards it. Thank you so very much, sir, for your kindness. And I take this opportunity to say big thanks to all the beneficiaries, because your growth is our growth. Thank you so very much. Thanks to my CSIR family. Namaskar.
Thank you madam, धन्यवाद। और अब मैं इसी कड़ी में आज के हमारे दूसरे मेहमान, दूसरे विशिष्ट अतिथि माननीय कृषि मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार श्री सूर्य प्रताप शाही जी से हम अनुरोध करूंगा कि हमारे किसानों को, वैज्ञानिकों को संबोधित करें। सर।
सी मैप द्वारा आयोजित आज के इस कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश सरकार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री और किसानों की किसानों के मसीहा, आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी, सीएसआईआर की महानिदेशक डॉक्टर कैले कैले सैलवी जी, निदेशक सी मैप प्रबोध द्विवेदी जी, कृषि विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी जी, मुख्यमंत्री जी के सलाहकारगण doctor Awanish Awasthi ji, doctor G N Singh ji, doctor D P Singh ji, इस किसान भाइयों की विशाल उपस्थिति के बीच प्रदेश के कोने कोने से आए हुए सम्मानित किसान भाइयों, बहनों, वैज्ञानिक मित्रों, मीडिया के सज्जनों, मैं आप सबका माननीय मुख्यमंत्री जी सहित सबका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। पिछले सात वर्षों में आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने इनके प्रयासों से उत्तर प्रदेश के किसानों के बहुमुखी विकास की दृष्टि से हम लोगों ने प्रयास किए हैं और उत्तर प्रदेश के किसान भाइयों की आमदनी भी, जैसा आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने लक्ष्य रखा था, जब हम आए थे उसे ढाई गुने के करीब आज उत्तर प्रदेश की आमदनी हो रही है। आपने एक बहुत बेहतर अच्छी प्रदर्शनी यहां पर आयोजित की। मैं चौथी बार आ रहा हूं, आज पहली बार मुख्यमंत्री जी का इस परिसर के भीतर मैं पुनः हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा चलाई जा रही सरकार के योजनाओं को उत्तर प्रदेश सरकार कदम से कदम मिलाकर के आगे की ओर बढ़ा रही है और उसी का परिणाम है कि अब तक हम लोगों ने दो करोड़ पैंसठ लाख किसानों से ज्यादा किसान भाइयों को पीएम किसान सम्मान निधि का पैंसठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का ट्रांसफर पंद्रह किस्तों में उनको कर दिया है। इसी प्रकार से राज्य के भीतर आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो स्ट्रेस के भीतर किसान था, एक समय था जब यहां के किसानों के उत्पादन की, उत्पाद की खरीद नहीं होती थी और गन्ना किसानों को तीन तीन साल तक बकाया रहता था। आदरणीय मुख्यमंत्री जी के प्रयासों से हम लोगों ने सात वर्षों के पेराई सीजन के भीतर लगभग शत प्रतिशत भुगतान करते हुए और इस वर्ष का भी जो चालू पेराई सीजन है लगभग 80 परसेंट से ज्यादा किसान भाइयों को गन्ना मूल्य का भुगतान किया जा चुका है और इसी तरीके से रिकॉर्ड खरीदारी हुई है। विविधीकरण, डाइवर्सिफिकेशन एक बहुत महत्वपूर्ण काम था उत्तर प्रदेश के भीतर। आदरणीय मुख्यमंत्री जी के सहयोग से आज उत्तर प्रदेश के भीतर हमारे किसान मिलेट्स ईयर 22 23 के भीतर हम लोगों ने बाजरे की खरीद उत्तर प्रदेश के भीतर साढ़े तीन लाख मीट्रिक टन के करीब खरीदी है और साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का भुगतान किया है। बाजरे की खरीद कराई है, मूंगफली की खरीद कराई है, ऑयल सीड की खरीद कराई है और राज्य के भीतर आदरणीय मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से राज्य स्पॉन्सरशिप स्कीम के भीतर हम ऑयल सीड और पल्सेज की भी खेती कर रहे हैं। और मैं आज के इस कार्यक्रम में आश्वस्त करता हूं कि जब कभी भी उत्तर प्रदेश की जो आपने बताया सेल्वी जी ने कि हमारे चार इंस्टीट्यूट लखनऊ में हैं, इनके भी कभी कभी जब प्रोजेक्ट आते हैं या आईसीआर के प्रोजेक्ट आते हैं तो उत्तर प्रदेश कृषि विभाग आरकेवाई योजना से सपोर्ट करके हम रिसर्च पर भी सपोर्ट कर रहे हैं और साथ साथ में किसानों को जैसे उनका एक्सट्रैक्शन है उसके लिए प्लांट्स लगाई जानी है तो उसमें भी सहयोग करने का काम करते हैं। हम आश्वस्त करते हैं कि मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में जैसा प्रधानमंत्री जी चाहते हैं कि किसानों के आमदनी के लिए अनेक विकल्प खोले जाएं, उन विकल्पों के आधार पर आपका भी जो एरोमा मिशन है वह एक महत्वपूर्ण काम कर रहा है। सी मैप ने एक बेहतर काम किया है। कोरोना के वजह से कुछ थोड़ा सा दुष्प्रभाव पड़ा है, लेकिन हमारा यह पूरा प्रयास होगा कि हम उसको कंपनसेट करें। एक अनुरोध के साथ मैं कहना चाहता हूं कि मेंथा ऑयल के भीतर हमें जिस तरीके से धान के भीतर हमारे प्रयोग चल रहे हैं, एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं, हमें कोशिश करना चाहिए कि कम पानी के भीतर हम मेंथा की खेती कैसे कर सकें। ऐसे वेराइटी को आज डेवलप करने की जरूरत है। मैं ज्यादा कुछ न कहते हुए, यह आज की आवश्यकता है। दुनिया जो है वो केमिकल रासायनिक दवाइयों से और सौंदर्य प्रसाधन, इन दोनों से जो है वो अलग होना चाहती है। प्रधानमंत्री जी ने पूरे दुनिया के सामने प्राकृतिक खेती का एक लक्ष्य रखा है और मैं समझता हूं कि आपका काम प्राकृतिक खेती की दृष्टि से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए हम लोग उसके भीतर सहयोग करेंगे। और खस की खेती है, गत वर्षों के भीतर उसकी कीमतें जो मेरी जानकारी है कि उसकी भी और इनकी कीमतें घटी हैं, लेकिन ये जल्दी ही रिस्टोर हो जाएगा। जैसे जैसे हमारी इंपैक्ट खत्म होंगे कोविड की, मैं समझता हूं कि उसका पुनः डिमांड खड़ी होगी और किसान भाइयों को पूरा सपोर्ट किया जाएगा। और हम राज्य के भीतर आपको जो उनकी सहायता सहयोग के लिए जो योजनाएं होंगी, हम आश्वस्त करते हैं कि उसको हम प्रभावी रूप से लागू करेंगे आदरणीय मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से। इन्हीं शब्दों के साथ मैं सभी किसान भाइयों का आदरपूर्वक सम्मान करते हुए, आदरणीय मुख्यमंत्री जी का भी सम्मान करते हुए मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद माननीय मंत्री जी, आपका आशीर्वाद सहयोग सदा सीमैप को मिलता रहा है और हम लोग कृषि विभाग और उद्यान विभाग के साथ लगातार कदम से कदम मिला के कार्य कर रहे हैं। और पिछले वर्ष इसी कड़ी में हमने उद्यान विभाग के एक हज़ार से अधिक लीड फार्मर्स को यहाँ पे ट्रेनिंग दी थी और कृषि विभाग के भी काफ़ी किसानों के साथ हम लोग कार्य कर रहे हैं। तो आपका सहयोग आशीर्वाद ऐसे मिलता रहे, मुख्यमंत्री जी का मिलता रहे। इसी कड़ी में सीमैप और उत्तर प्रदेश सरकार जो साथ में मिलकर काम कर रहा है, उसी कड़ी में आज माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा कुछ किसानों को पौधरोपक सामग्री का वितरण किया जा रहा है। तो उनमें किसान भाइयों से मैं अनुरोध करूंगा कि अपने स्थान से उठे और सी एस प्रेम प्रकाश सिंह जी हैं और उनको मुख्यमंत्री महोदय के कर कमलों से खस की जो नई प्रजाति की जड़ वितरित की जाएगी। इसमें प्रेम प्रकाश सिंह जी सर बस्ती जिले के किसान हैं और सरयू नदी दूसरे जो हमारे किसान हैं उसमें दीनानाथ जी हैं, बिहार से हैं, लाइन बिहार दीनानाथ जी है, और उसके बाद में श्री लीडिंग सिंह जी हैं जो जिरेनियम जिरेनियम के लिए बसंती देवी जी हैं, लेमन ग्रास के लिए शिव कुमारी जी है दुधवा के लिए। हाँ लेमन ग्रास जल्दी जाओ, लेमन ग्रास, मेंथा, चलिए जिरेनियम सर, ये ये मेघालय के किसान हैं जो जिरेनियम में खेती करें, उनके उन्नतशील प्रजाति सिम भारत की पौध सामग्री दी जा रही है। चलिए, ये सब बसंती देवी है जिन्होंने झारखंड में क्लस्टर विकसित किया है। इनका मन की बात में माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी नींबू घास की खेती का जिक्र किया था। आप शिव कुमारी जी हैं, शिव कुमारी जी दुधवा ट्राइबल रिजर्व से हैं जी। रंजना यादव जी हैं जो कि गोरखपुर से आई है, ये भी सुगंधित तेलों की खेती कर रहे हैं, जिनको सिट्रोनेला की उन्नतशील पौध दी जा रही है। अब इस कड़ी में हमारे जो वैज्ञानिकों ने एक स्मारिका विकसित की है जो इस Kishan Mela के अवसर पर माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा रिलीज की जाएगी, लेके जाइए। ये स्मारिका सर हर साल लगभग पंद्रह हजार किसानों तक पहुंचती है देश के विभिन्न हिस्सों में, तो उसका विमोचन आज किया जा रहा है, आज सभी किसानों को वितरित की जाएगी। इसके साथ दूसरी जो हमारी लीडिंग वैरायटीज है, उन्नतशील प्रजाति है, उसकी एक पुस्तिका बनाई, इसमें डॉक्टर तृप्ता झंग उसको रिलीज करने जा रही हैं, जो कि प्लांट ब्रीडर है और हमारे बहुत बड़ा ब्रीडिंग डिपार्टमेंट है जिसमें तृप्ता जंग के साथ साथ doctor A K Gupta, doctor Kalra, doctor Saudan Singh और डॉक्टर we are Singh अन्य उनकी टीम ने इसको विकसित किया है। सवारी हाउस गेंदा को डॉक्टर राम सुरेश, ऋषिकेश आदि हमारे वैज्ञानिकों ने विकसित किया। अब इसी कड़ी में हमारा एक हर्बल प्रोडक्ट है जिसको सुदीप टंडन जी रिलीज कराएंगे, और ये स्किन जेल है जो सर पूर्णतः नेचुरल है, इसमें प्रिजर्वेटिव भी पूरा नेचुरल है, ये इंडस्ट्री के लिए इसको रखा गया है। वो आप
आपका वाला प्रोडक्ट है, खोल के रखिए उसे।
अब इसके साथ भास्कर शुक्ला जी, मनोज सेमवाल जी, डॉक्टर कालरा और हम लोगों ने मिलकर इस ऐप को डेवलप किया है, विकसित ऐप जो अरोमा ऐप के नाम से है, उसका विमोचन किया जाएगा। ये एलोवेरा जेल है जो कि पूर्णतः नेचुरल है, उद्योग को इसकी तकनीकी दी जाएगी, उद्यमियों को दी जाएगी। ये वही है सर।
आपका प्रोडक्ट है, ऐप है बस, ठीक है।
अब सीमैप ने एक मोबाइल ऐप विकसित किया, अरोमा मिशन के तहत अरोमा ऐप डेवलप किया गया, विकसित किया गया। Aroma has been app has been develop by CIMAP for aromatic crops under CSIR Aroma mission. Bhaskar Shukla ji, Manoj Semwal, Kalra साहब, सुदान सिंह जी, संजय कुमार इत्यादि लोगों ने, डॉक्टर राजेश वर्मा इस ऐप को विकसित करने में सहयोग दिया हमारे अन्य टीम के लोगों ने। उसका
इसके थ्रू हम सारी इंडस्ट्री और फार्मर्स को लिंक कर रहे हैं। कितनी वैरायटीज कहाँ पे लगी हैं, पूरे भारतवर्ष में जहाँ भी क्लस्टर है सब इसमें दिया है।
इसमें लगभग तीन हजार से अधिक क्लस्टर की डिटेल माननीय दी हुई है। उसमें जो भी उन्नतशील प्रजातियां सीएसआईआर की पांच laboratory, CIMAP, triple I M Jammu, NBRI, NIST Jorhat, NBRI, IHBT Palampur आदि ने विकसित की है, उसकी डिटेल है, कौन-कौन से फार्मर हैं, जितने फार्मर्स के क्लस्टर्स हैं उन सब में इसको लिंक किया गया है। और इसमें साथ-साथ
प्रेस करेंगे तो लीड फार्मर का नाम आ जाएगा, इंडस्ट्री उसको कॉल करके।
इंडस्ट्री को भी लिंक किया गया कि किसी इंडस्ट्री को अगर कुछ किलो तेल की डिमांड है, एक क्विंटल दो क्विंटल, तो हमारे क्लस्टर में जाके किसानों से बात कर सकता है, उनसे खरीद सकता है। तो धन्यवाद माननीय। अब मैं इस कड़ी में ज़्यादा समय नहीं लेते हुए हमारे आज के माननीय मुख्यमंत्री और मुख्य अतिथि जी को आमंत्रित करना चाहूंगा कि वो अपना आशीर्वचन हम लोगों को दे। एक बार जोरिया तालियां बजाकर सर का स्वागत करें, माननीय मुख्यमंत्री जी का स्वागत करें।
सीएसआईआर सीमैप द्वारा आयोजित आज के इस Kishan Mela कार्यक्रम में उपस्थित प्रदेश सरकार में मंत्रिमंडल के मेरे वरिष्ठ सहयोगी कृषि मंत्री श्री सूर्य प्रताप शाही जी, डीजी सीएसआईआर एवं सचिव डीएसआईआर डॉक्टर एन कैलेसेल्वी, निदेशक CSIR CMAP doctor Prabodh Kumar Trivedi ji, director CSIR NBRI director doctor Bhaskar Narayan, IIR IITR director CDRI doctor Radha Rangarajan, आज के इस समारोह में उपस्थित उत्तर प्रदेश सरकार के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी कृषि श्री देवेश चतुर्वेदी जी, उत्तर प्रदेश शासन के adviser Shri Awanish Awasthi ji, doctor G N Singh ji, professor DP Singh ji, CMAP, CDRI, NBRI, IITR से जुड़े हुए हमारे सभी वैज्ञानिक गण, शोध छात्र और देश के पंद्रह राज्यों से यहाँ पर उपस्थित सभी हमारे अन्नदाता किसान बहनों और भाइयों, इस Kishan Mela में जो सी मैप के मार्गदर्शन में उनके नेतृत्व में यहाँ पर आयोजित किया गया है, मैं सबसे पहले आप सभी अन्नदाता किसानों के साथ साथ लखनऊ में स्थापित चारों जो सेंट्रल लेबोरेटरीज हैं उनके वैज्ञानिकों का और देश भर से आए हुए इस फील्ड के विशेषज्ञों का हृदय से स्वागत करता हूँ और सी मैप को इस आयोजन के लिए हृदय से धन्यवाद देता हूँ। वास्तव में हम सब के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी के विजन को जमीनी धरातल पर उतारने के लिए यह एक नया अनुभव है। याद करिए, प्रधानमंत्री जी ने मोदी जी ने 2014 में देश की बागडोर संभालते समय इस बात को कहा था कि किसानों की आमदनी को 2022 तक दोगुना करने के लक्ष्य के साथ हमें कार्य करना है। इसके लिए उन्होंने अनेक कार्यक्रम तैयार किए। सॉइल हेल्थ कार्ड का है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का है, और इन सभी के साथ जब हम वैज्ञानिक शोध और इनोवेशन को जोड़ते हैं तो स्वाभाविक रूप से किसी भी किसान को या किसी भी बागवान को समय पे उन्नत किस्म का बीज मिल जाए, तकनीक मिल जाए, वैज्ञानिक सलाह मिल जाए, तो उसके लिए अपने लक्ष्य को और प्रधानमंत्री जी के विजन को अचीव करने में कठिनाई नहीं है। सौभाग्य से देश के अंदर पहली बार 2018 से अन्नदाता किसान को लागत का डेढ़ गुना दाम उसकी उपज का मिलना प्रारंभ हुआ। अब इसमें काफी वृद्धि हुई और प्रधानमंत्री जी के विजन के अनुरूप आज अन्नदाता किसान जो परंपरागत खेती के अलावा खेती कर रहा है उसको तो दो गुने से अधिक लाभ मिल ही रहा है, लेकिन जिसने सफसली के साथ साथ औषधि और सगंध औषधीय खेती को बढ़ावा दिया है, बागवानी को बढ़ावा दिया है, हर्बल प्रोडक्ट को प्रमोट किया है, उसको कई गुना दाम वह आज प्राप्त कर रहा है। और सचमुच यह अन्नदाता किसान के जीवन में परिवर्तन का एक बड़ा माध्यम बना है। हम लोगों ने अपनी आँखों से देखा है। मुझे देश की संसद में एक लंबे समय तक रहने का अवसर प्राप्त हुआ था और मैं इस बात को अनुभव करता था कि संसद के हर सत्र में मुद्दा उठता था किसानों की आत्महत्या का। किसान आत्महत्या क्यों करता था? उसके कारण थे, उसकी उपज का दाम उसे नहीं मिल पाता था, जिस धरती माता से वह मेहनत करके, परिश्रम करके, अपना पसीना बहा करके उपज प्राप्त करता था, उस उपज के लिए सही बीज नहीं मिलता था, सही वैज्ञानिक सलाह नहीं मिलती थी, उसकी कभी जांच नहीं हो पाई थी, सिंचाई की सुविधा नहीं थी, मार्केट से जोड़ने का कार्य नहीं हुआ था। पहली बार एक साथ इन सबको जोड़ने का कार्य हुआ और ये तो हमारा सौभाग्य है उत्तर प्रदेश वासियों का और लखनऊ वासियों का कि यहां पर एक साथ सी मैप भी है, सीडीआरआई भी है, एनबीआरआई भी है और आईआईटीआर भी यहां पर कार्य कर रहा है, जो यहां पर सदैव केवल लेबोरेटरीज नहीं है, ये केवल सेंट्रल लेबोरेटरीज नहीं है, बल्कि यहां पे प्रोएक्टिव होकर के यहां के अन्नदाता किसानों को, यहां के संस्थाओं को सहयोग करने के लिए तत्पर दिखाई देते हैं। मैं यहां पे अक्सर देखता हूं, यह बहुत कम देखने को मिलता है कि कोई सरकारी संस्थान प्रोएक्टिव होकर के अपने स्तर पर पहल करे कि भाई हम सहयोग करना चाहते हैं। और मैं यहां पे सी मैप के कार्य को देखता हूं, सीडीआरआई के कार्य को देखता हूं, एनबीआरआई के कार्य को देखता हूं या आईआईटीआर के कार्य को देखता हूं। इनके डायरेक्टर्स, इनके वैज्ञानिक हम लोगों के पास या विभागों के पास आकर के कहते हैं कि साहब हम लोग इस फील्ड में काम करना चाहते हैं, हम लोग सहयोग करना चाहते हैं, हमसे कोई सहयोग तो ले। और यह एक अच्छा अवसर है जब हम अपने अन्नदाता किसानों को सहफसली लेने के लिए इनके माध्यम से विकसित की गई प्रजाति को और प्रमोट करने के लिए उनका सहयोग ले सकते हैं, वे सहयोग देने को तैयार हैं। ऐसे ही औषधीय पौधों के लिए या फिर अन्य क्षेत्रों में भी उनका सहयोग लेकर के हम कई प्रकार की फसलों की विविधीकरण को लेकर के हो सकता है और अन्य क्षेत्र में भी उनका सहयोग लेकर के किसान की आमदनी को कई गुना बढ़ाने का काम कर सकते हैं। और मैंने यहां पे देखा एग्जीबिशन के साथ केवल अन्नदाता किसान नहीं था, मार्केट से लिंक करके एक पूरा इकोसिस्टम कैसे तैयार होना है यह भी यहां देखने को मिला। पंद्रह राज्यों का किसान यहां आया है, उन किसानों को उनके अनुसार यहां पे हमारा बाराबंकी और अगल बगल का तो किसान है ही, संभल और अमरोहा से भी किसान आया हुआ है और लखीमपुर खीरी के हमारे जनजातीय समुदाय से जुड़े हुए लोग भी आए हुए हैं, जो लोग यहां पर खेती की उन्नत किस्म को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे रहे हैं।
हम लोगों को इस पोटेंशियल की जानकारी आज से 10 वर्ष पहले था, लेकिन नहीं थी, इसको हाईलाइट नहीं किया गया। लेकिन जैसे इसको थोड़ा भी सरकार के द्वारा सपोर्ट किया गया, इनके विशेषज्ञता का लाभ प्राप्त हुआ, आज ये सब हम सबके सामने देखने को मिल रहा है। और मैं इसीलिए आज यहाँ पर हमारे कृषि मंत्री भी हैं, हमारे अपर मुख्य सचिव कृषि भी यहाँ बैठे हुए हैं, सीएसआर, सीएसआईआर की जो डायरेक्टर जनरल हैं वे स्वयं भी आज यहाँ पर आकर के अपना योगदान दे रही हैं कि सभी चारों लेबोरेटरीज यहाँ पर सहयोग करने को तैयार हैं, लेकिन हम सहयोग तो लें। और मैं चाहूँगा कि प्रदेश में हमारे 89 कृषि विज्ञान केंद्र हैं, 4 राज्य कृषि विश्वविद्यालय और पांचवां भी स्थापित होने जा रहा है। तमाम अन्य एग्रीकल्चर से जुड़े हुए संस्थान हैं, बागवानी से जुड़े हुए संस्थान हैं, आयुष से जुड़े हुए संस्थान हैं। हम सबको मिलकर के, एक साथ मिलकर के उनका निरंतर विजिट, सी मैप है, सीडीआरआई है, एनबीआरआई है, आईआईटीआर है, इन सभी लेबोरेटरीज की उनकी समय समय पे विजिट होना, चाहे वह आयुष से जुड़े हुए लोग हों, चाहे वह एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हों, चाहे वह अपने उद्यान से जुड़े हुए हों, इन सभी का विजिट करवा करके कृषि वैज्ञानिकों को जो कृषि विज्ञान केंद्र और कृषि विश्वविद्यालयों से जुड़े हुए हैं, इनका भी विजिट करा करके इन चारों लेबोरेटरीज की पोटेंशियल का बेहतर उपयोग हम कैसे कर सकते हैं और इसको अंततः अपने किसानों की आमदनी को कई गुना बढ़ाने में कैसे हम सहायक हो सकते हैं, इस दिशा में इस प्रयास को और तेज किए जाने की आवश्यकता है, जिसकी आज सबसे बड़ी आवश्यकता है। और उसी दिशा में आज आह्वान करने के लिए आज यहाँ पर आया हूँ कि हम लोग राज्य सरकार के स्तर पर भी इस प्रकार की प्रोएक्टिव अप्रोच को और तेज करेंगे, जिससे हम लोग इनकी क्षमता और इनकी उपयोगिता को और प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाने में हमें मदद मिलेगी। मेरा यह मानना है, किसान अगर खुशहाल होगा, प्रदेश खुशहाल होगा। उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में जहाँ पर धरती अत्यंत उर्वरा है, जल संसाधन प्रचुर मात्रा में है, देश के अंदर 16% आबादी, लेकिन 16% आबादी में 11% हमारी एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई लैंड है।
और देश की कुल कृषि से जुड़ी हुई भूमि में से 11 फीसदी लैंड होने के बावजूद हम 22 फीसदी से अधिक खाद्यान्न का उत्पादन अकेले उत्तर प्रदेश से करते हैं। यह हमारी उर्वरता को, यहां की उर्वरता को प्रदर्शित करता है। लेकिन इसमें अभी हमें बहुत कुछ करना है। जैसे यहां पे सीमैप की तरफ से बताया गया, उन्होंने अलग-अलग क्लस्टर विकसित किए हैं। इन क्लस्टर को विकसित करने में हम सभी 89 कृषि विज्ञान केंद्रों में भी क्लस्टर विकसित करके वहां पर हम लोग नए तरीके से किसानों के समूहों को आगे बढ़ाने में योगदान दे सकते हैं। और मेरा मानना है औषधीय पौधों की खेती में, उसकी प्रोसेसिंग में, उसकी मार्केटिंग को अगर हम उसके साथ जोड़ लें, कई गुना लाभ हमारा एक अन्नदाता किसान प्राप्त कर सकता है। परंपरागत खेती में अगर एक एकड़ में एक वर्ष में वह 20 से पच्चीस हजार रुपए कमा रहा है, तो औषधीय पौधों की खेती में वही किसान सवा लाख से लेकर डेढ़ लाख रुपया एक एकड़ खेती में कमा सकता है। अब आप मुझे बताइए कि 20 से पच्चीस हजार रुपए में लाभ होगा उस व्यक्ति की जीवन में खुशहाली आएगी या सवा लाख से डेढ़ लाख में उसके जीवन में खुशहाली आएगी? यानी स्वतः ही हम जान सकते हैं कि हम कई गुना उसको, उसको उसकी आमदनी बढ़ाने में योगदान दिया जा सकता है। और इस दिशा में जो प्रयास सीमैप और अन्य केंद्रीय लेबोरेटरीज के द्वारा यहां पर प्रारंभ किया गया है, मुझे लगता है कि यह सभी लोग मिलकर के अगर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे तो इसके और बेहतर परिणाम आएंगे। मैं इस Kishan Mela के लिए हृदय से सीमैप को बधाई देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि जो एक इन लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड है, उस पॉजिटिव एटीट्यूड को हम और गति इसके साथ, राज्य शासन के साथ, राज्य सरकार की एजेंसियों के साथ, विभागों के साथ तालमेल बिठा करके आगे बढ़ाने में हम इन चारों लेबोरेटरीज की पूरी क्षमता का उपयोग करते हुए प्रदेश के अंदर इसको लागू करने में भरपूर भरपूर मदद करेंगे। मैं अन्नदाता किसानों को जो पूरे देश भर से आए हैं, चार हजार की संख्या में आज यहां पर आए हैं, उनका प्रदेश में हृदय से अभिनंदन करता हूं। आपका प्रदेश में आगमन ऐसे समय में हुआ है जब 500 वर्षों के बाद प्रभु रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान हुए हैं। तो अगर आप लोग अयोध्या जाने के इच्छुक होंगे किसान मेले के बाद, तो सी मैप इसके बारे में हम, हमें अवगत करा देगा। तो हम लोग यहां से, मैं यहां पे अपने अपर मुख्य सचिव कृषि को भी, अवस्थी जी को भी और शाही जी से भी कहूंगा कि इनकी बसेज को वहां पहुंचाने या इनको वहां ले जाने की व्यवस्था करवाएंगे, इनको दर्शन करवाने की व्यवस्था जरूर करवा देंगे, क्योंकि दूर दूर से आए हैं, पंद्रह राज्यों से लोग आए हैं। इनको लखनऊ को भी और अयोध्या को भी देखने का एक अवसर प्राप्त होगा। मैं आज के इस अवसर पर फिर से जो हमारे चारों लेबोरेटरीज के अलावा इस फील्ड से जुड़े हुए वैज्ञानिक आए हैं, उनको भी इस फील्ड में अपने नए जो उनके इनोवेशन हैं, जो रिसर्च हैं, इसके लिए हृदय से धन्यवाद देता हूं। इस पूरे कार्यक्रम के प्रति अपनी शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।
अब यह Kishan Mela का मुख्य समारोह यहीं पे समाप्त होता है। इसके बाद गोष्ठी का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए मैं हमारे अतिथियों का, मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। साहिब दिल से हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का, हमारे कृषि मंत्री जी का, डीजी सीएसआईआर का और उत्तर प्रदेश सरकार के जितने भी अधिकारी यहाँ मौजूद हैं, सबका टीम सीमैप आयोजन समिति की तरफ से और मैं Kishan Mela संयोजक डॉक्टर संजय कुमार आप लोगों का धन्यवाद करता हूँ। मेरा सभी किसान भाई से अनुरोध है कि आपका जोश देख के हम लोगों का कार्य और बढ़ रहा है। आप लोग शांति का दान दें और आप लोग अपना स्थान ग्रहण करें। अभी गोष्ठी जारी रहेगी। हमारे वैज्ञानिकों ने बहुत मेहनत करके इस किसान मेले को आयोजित किया है, वैज्ञानिकों की टीम ने। तो आप लोग अपना स्थान ग्रहण करें, किसान मेले का भ्रमण करें। गोष्ठी का कार्यक्रम आगे जारी रहेगा। गोष्ठी का कार्यक्रम जारी रखने के लिए मैं डॉक्टर राम सुरेश शर्मा को आमंत्रित करता हूं कि सभी वैज्ञानिकों को, टंडन साहब को और दूसरे हमारे जो वैज्ञानिक हैं सबको आमंत्रित करें और यहाँ पे गोष्ठी का, किसान गोष्ठी का हमारे उद्योग के प्रतिनिधियों को आमंत्रित करें। हमारे उद्योग के प्रतिनिधि जमील साहब, बदरुद्दीन जी हैं, हमारे गुप्ता जी हैं, हमारे टेकराम शर्मा जी हैं, गौरव मित्तल जी हैं, वो सब यहाँ पे आए, मंच पे अपना स्थान ग्रहण करें और इस किसान मेले का आनंद उठाए। सभी किसान भाई अपना स्थान ग्रहण करें और ये भव्य Kishan Mela में आप इतनी दूर से आए, आपका धन्यवाद। मैं अपनी तरफ से अपनी सभी समितियों का, हमारे वैज्ञानिकों का, निदेशक महोदय का और director NBRI, director IITR, director CDRI सभी का धन्यवाद व्यक्त करता हूं अपनी तरफ से, निदेशक महोदय की तरफ से। और जिन भी किसानों को यहाँ पौध सामग्री मिली है उनको बधाई देता हूं। जिन भी वैज्ञानिकों को यहाँ पे रिलीज में भाग लिया उनको बधाई देता हूं। मैं सभी समितियों को, आयोजन समितियों को, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन, हमारा पूरा स्टाफ, फार्म का स्टाफ और दूसरे सभी स्टाफ, धन्यवाद।
यही हम काम कर ले अब फाइनली। Thank you. अच्छा आओ, रुको रिक्शा वो बुलाया। जल्दी आओ, जल्दी आओ। सुनो, वहाँ का सामान भी उठवाना है पूरा और यहाँ भी उठवाना है, तो वो उसको बुला लो बहादुर को, तो आ सकता है। भास्कर कहाँ है? मेरा कटोरी नहीं हो।